SSC GD constable भर्ती 2021 state wise cut off exam safe score. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि SSC GD constable भर्ती 2021 का state wise category wise male और फीमेल का आपका कट ऑफ इस बार क्या रह सकता है। इसी के साथ दोस्तों एग्जाम का सेफ स्कोर क्या रहेगा, यानी दोस्तों कितने नंबर अगर आप लाएंगे तो आप फिजिकल के लिए दोस्तों क्वालिफाई हो जाएंगे, यानी फिजिकल आप दे पाएंगे, आगे के प्रोसेस में शामिल हो पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों पूरा डिटेल के साथ एक एक राज्य का हम बात करने वाले हैं कि कौन कौन से राज्य का आपका क्या कट ऑफ रह सकता है, साथ ही पेपर का लेवल इस बार और साथ ही पेपर में क्या बदलाव आपका एसएससी इस बार करने वाला है, पूरा डिटेल के साथ इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल रहने वाला है, तो बिना स्किप किए बिना छोड़े वीडियो को अंत तक और कंप्लीट जरूर देखिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि लगातार दोस्तों SSC GD constable भर्ती 2021 से संबंधित हर लेटेस्ट जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। वही दोस्तों कमेंट करके आप जरूर बताएगा कि कौन से राज्य से आप हमारा वीडियो देख रहे हैं, यानी कमेंट करके आप जरूर बताएगा ताकि हम आपको बता सकें कि आपके राज्य और आपकी कैटेगरी का कितना कट ऑफ है वो रह सकता है। और दोस्तों इस बार एग्जाम में क्या-क्या बदलाव किए जाएंगे, सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि सबसे बड़ा बदलाव तो दोस्तों इस बार आपकी नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है, जो कट ऑफ पर आपका काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट है वो डालने वाली है। इसी के साथ दोस्तों पिछले एक से डेढ़ साल में जो भी एसएससी के एग्जाम हुए हैं तो एसएससी ने पेपर का लेवल भी चेंज किया है, यानी दोस्तों इस बार पेपर का लेवल भी आपको अप देखने को यानी दोस्तों टफ देखने को मिलने वाला है। और अगर आपने एसएससी एमटीएस का जो हाल फिलहाल में पेपर हुआ है वो अगर आपने दिया है तो आपको अच्छे से पता भी होगा कि क्या इस बार पेपर का लेवल देखने को मिलेगा, तो उसकी वजह से भी दोस्तों कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज होने वाली है। परंतु हम बात कर लेते हैं कि कौन से राज्य का क्या सेफ स्कोर रह सकता है, क्योंकि दोस्तों अभी कट ऑफ आपका प्रेडिक्ट करना आसान नहीं होगा, क्योंकि पेपर का लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है कि आपकी कौन से राज्य की कट ऑफ क्या रहने वाली है। सबसे पहले दोस्तों बात करने वाले हैं सेंट्रल रीजन का, यानी दोस्तों बिहार, अगर उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो आपका 70 प्लस आपका मिनिमम कट ऑफ रहेगा। ये हम आपको रो मार्क्स बता रहे हैं, यानी इसके बाद आपका जो पेपर का लेवल होगा उसके अकॉर्डिंगली आपका नॉर्मलाइज मार्क्स भी बढ़ने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके ईस्टर्न रीजन की, जिसमें अंडमान निकोबार, झारखंड, ओडिशा, सिक्किम और वेस्ट बंगाल। तो यहाँ अंडमान और सिक्किम को छोड़ दें तो इनकी तो कट ऑफ आपकी 40 प्लस रहने वाली है, परंतु यहाँ झारखंड, ओडिशा और वेस्ट बंगाल की बात करें तो दोस्तों इनकी कट ऑफ है वो 60 से लेकर पैंसठ रह सकती है, यानी इतने नंबर तो आपको नेगेटिव मार्किंग निकाल के लाने ही पड़ेंगे। अगला दोस्तों हम बात कर लेते हैं के के आर यानी दोस्तों कर्नाटका केरल रीजन की, और दोस्तों इसमें लक्षद्वीप और कर्नाटक और केरला आता है। और दोस्तों लक्षद्वीप की 40 प्लस से ज़्यादा कट ऑफ नहीं रहेगी, परंतु अब कर्नाटका और केरल की बात करें तो लगभग आपकी है पचपन प्लस कट ऑफ आपको देखने को मिलने वाली है, यानी ये आपके लिए नेगेटिव निकाल के सेफ स्कोर रहने वाला है। मध्य प्रदेश की दोस्तों बात करते हैं, जिसमें आपका यहाँ छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश रीजन आता है, तो इनकी कट ऑफ है वो बासठ प्लस है लगभग रह सकती है, यानी ये आपको नंबर नेगेटिव मार्किंग निकाल के लाने ही पड़ेंगे। आपके नॉर्मलाइज मार्क्स तभी बढ़ने वाले हैं जब आपका एक्यूरेसी अच्छा रहेगा। इसके अलावा दोस्तों नॉर्थन रीजन की बात करते हैं, नॉर्थन ईस्टर्न रीजन की बात करते हैं, जिसमें आपका अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा रहने वाला है। तो दोस्तों इनकी कट ऑफ आपकी 45 प्लस से ज़्यादा नहीं जाने वाली है किसी भी हालत में। इसके अलावा अगला हम बात कर लेते हैं नॉर्थन रीजन, जिसकी कट ऑफ हमेशा आपकी हाई रहती है। आपने अच्छे से देखा होगा 2018 की भर्ती में कि राजस्थान की जो कट ऑफ थी वो बयासी प्लस थी, यानी ये नीचे से नीचे की पोस्ट की थी। अगर दोस्तों बात करें आपकी सीएसएफ की तो नब्बे के लगभग आपकी कट ऑफ थी। तो दिल्ली का कट ऑफ है वो लगभग अगर बात करें तो बहत्तर प्लस आपका रहने वाला है। वही दोस्तों राजस्थान का पिचहत्तर प्लस आप मान के लेके चलिए। उत्तराखंड की दोस्तों बात करें तो इसका कट ऑफ लगभग आपका साठ प्लस रहने वाला है। अगला दोस्तों बात कर लेते हैं आपके नॉर्थन वेस्टर्न रीजन की, जिसका कट ऑफ भी आपका काफ़ी ज़्यादा रहता है। चंडीगढ़ हरियाणा की हम बात करें और पंजाब की बात करें तो 70 प्लस कट ऑफ निश्चित तौर पर रहेगा। वही दोस्तों हिमाचल जम्मू कश्मीर की बात करें तो 60 प्लस आपका कट ऑफ है वो रह सकता है, यानी ये सेफ स्कोर आपके लिए रहने वाला है। साउथर्न रीजन की दोस्तों बात कर लेते हैं, जिसमें आंध्रा, पुडुचेरी, तमिलनाडु और तेलंगाना आता है। तो यहाँ दोस्तों जो आपका कट ऑफ है वो 60 से 65 के बीच में अगर आपके नेगेटिव निकाल के मार्क्स आते हैं तो आप सेफ जोन में होंगे, आप फिजिकल के लिए क्वालिफाई कर दिए जाएंगे। वही दोस्तों लास्ट हम बात कर लेते हैं वेस्टर्न रीजन की, जिसमें दादर नगर हवेली, दमन दीव को छोड़ दें या गोवा को छोड़ दें तो महाराष्ट्र और दोस्तों गुजरात का कट ऑफ है वो लगभग अगर बात करें तो 60 प्लस ही आपको देखने को मिलेगा। यानी कुल हम आपको बता दें नॉर्थ ईस्ट को छोड़ दें तो बाकी स्टेट की कट ऑफ लगभग आपकी 60 प्लस रहेगी, क्योंकि इस बार कट ऑफ आपका रहने का रीजन ये भी होगा कि फॉर्म बहुत ज़्यादा अप्लाई किए गए हैं और दोस्तों सीट आपकी बहुत अभी कम है, परंतु सीट निश्चित तौर पर आपकी बढ़ने वाली है। और दोस्तों जब आपकी आंसर की आएगी तब आपको खुद अपना आइडिया लग जाएगा, परंतु आप पेपर उसी के अकॉर्डिंग दीजिएगा कि इस बार कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा रहने वाला है और नेगेटिव मार्किंग भी आपको देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। हर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलेगा, क्योंकि मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।